आप हैं जहां, news broadcast है वहां।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का newsbroadcast में। एक और जहां punjab में सभी राजनीतिक दलों ने अपने बड़े-बड़े स्टार प्रचारकों को मैदान में उतार दिया है, तो वहीं चुनावों से ठीक पहले पैरोल पर बाहर आए ram rahim पर सभी दलों की निगाहें टिकी हुई है। punjab की 117 विधानसभा सीटों पर 20 फरवरी को मतदान होना है। इस बीच ये अनुमान लगाया जा रहा है कि उससे पहले डेरा सच्चा सौदा प्रमुख ram rahim बड़ा ऐलान कर सकता है। देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट।
पंजाब विधानसभा चुनाव के मौजूदा माहौल के बीच डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख gurmeet ram rahim singh के जेल से रिहा होने के बाद सभी दल चुनावी जोड़ घटा में लगे हैं और सभी दलों के नेताओं की नजरें डेरा प्रमुख ram rahim के ऐलान पर टिकी हैं। अनुमान लगाया जा रहा है कि डेरा सच्चा सौदा इस बार 18 फरवरी की शाम को punjab में यह ऐलान कर सकता है। इस बार डेरा प्रेमी किस राजनीतिक दल को समर्थन करें, लेकिन इस बार यह ऐलान सार्वजनिक तौर पर न होकर केवल डेरा प्रेमियों तक संदेश के रूप में पहुंच सकता है। डेरा अनुयायियों के अनुसार डेरे का सियासी विंग 18 फरवरी की शाम को डेरा प्रमुख के फैसले को डेरा प्रेमियों तक पहुंचा सकता है। उल्लेखनीय है कि 18 फरवरी की शाम को ही punjab में चुनाव प्रचार थम जाएगा और 20 फरवरी को मतदान होना है। डेरे की तरफ से फिलहाल punjab में सभी दलों में कमेटियों का गठन किया गया है, जो सर्वे करके अपनी रिपोर्ट सियासी विंग को सौंपेंगी। इसके अलावा विंग ने मीडिया की खबरों के आधार पर भी एक रिपोर्ट तैयार करनी शुरू कर दी है। गौरतलब है कि 2017 के पंजाब विधानसभा चुनाव में डेरा सच्चा सौदा ने सैयद भाजपा गठबंधन का समर्थन किया था, जिसके चलते तेजी से आगे बढ़ती आम आदमी पार्टी को नुकसान उठाना पड़ा था। इस बार पंजाब चुनाव में कई दलों के सामने आने से पंजाब चुनाव का समीकरण किसी को समझ नहीं आ रहा है। अब देखना होगा डेरा सच्चा सौदा प्रमुख ram rahim किस पार्टी को अपना समर्थन देते हैं। Bureau report, news broadcast.
अब तक के लिए बस इतना ही। देश दुनिया से जुड़े तमाम अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।